Hello everyone, today we will read this lesson Gopal and the Hilsa Fish Gopal and the Hilsa Fish Hilsa एक फिश का नाम है ठीक है और Gopal एक इस स्टोरी में एक कोन है यह अभी पता लगाते हैं कोन है Have you ever read a comic book? इस स्टोरी को पढ़ने से पहले हमें ध्यान होना जी इस स्टोरी में क्या है तो आपने कभी comic story पढ़ी है comic book कुछ ऐसा एक comic book contain story story में लिए तुरोग pictures comics में क्या होता है हम पढ़ते हैं कई बार Superman की पढ़ते हैं किस की पढ़ते हैं जब छोटे होते हैं जब बहुत सारी comics पढ़ते हैं और ज्यादा तर हम लोग pictures को देख देख के समझ जाते हैं तो इसमें क्या कह रहे हैं कॉमिक में हमें क्या मिलती है pictures तो यहां पर भी देखो बहुत सारी pictures है और pictures के साथ कुछ लिखा हुआ है जो हमें पढ़ना है ठीक है यह को देखो आप देख रहा होगा आपको कि यह सब pictures है और इस pictures के माध्यम से ही आपको यह पूरी story है वो पढ़नी है तो चलो हमें start करते हैं आज का जो lesson है हमारा गोपाल and the hills of fish देखे first picture आपकी क्या दिख रहा है इसमें कुछ दिख रहे हैं fishermen और वो क्या कर रहे हैं फिश पकड़ रहे हैं it was the season for hills of fish fishermen could think of nothing but hills of fish यह season है hills of fish का यहीं हिल साफिस पकड़ने की बारे में इस सोच सकते हैं इसके अलाव कुछ नहीं सोचते fisher mongers show nothing but hills of fish और जो मचली बेचनी वाले होते हैं वो भी क्यों हिल साफिस ही बेचते हैं इस समय come by the price of hillsa is down today ऐसे वो market में जो मचली बिकती है वो ऐसे आवाज लगाते रहते हैं आओ आओ ले जाओ ले जाओ चलो इसाफिस कितनी सस्ती हो रही है आज इसाफिस के बाव कम हो गया है अपन market जाते हैं जब सुनते अब थर्ड पिक्चर में देखिए थर्ड पिक्चर क्या करिए householders could talk of nothing but hillsafis घर में भी इसाफिस के बारे में बातचित करते रहते क्या बात है how much did you pay for this debt philsa कोई घर में कोई आदमी इसाफिस लाया है तो उसकी जो वाईफ हो पुछती है इस इसाफिस का तुमने कितना दिया you won't believe it if I told you तुम विशाष नहीं करोगी जब मैं तुम्हें बताऊंगा इसका मतुर्गी है कि सब लोग किसके बारे में बात कर रहे है इससे में hillsafis की बात करना है आप देखिए fourth picture and in the place palace to the courtiers could discuss nothing but hillsafis और राजा की महल में भी courtiers जो दरबारी होते है courtiers दरबारी वो भी किसके बारे में बात करते हैं hillsafis के your majesty you should have seen the whose hills I catch it was कि महराज आपको पता है कि मैंने देखी है एक बहुत बड़ी hillsa I catch it was when पकड़ी it was यह है तो ऐसे courtiers जो है वो भी यही बात कर रहे है तो राजा को गुस्सा जाता है stop it are you a courtier or a fisherman क्या तुम्हें एक दरबारी हो या फिर fisherman हो तो इसमें राजा बड़े गुस्सा हो रहे है तो पुस्त है कि तुम दरबारी हो कि मचली विशने वाले the courtiers felt silent with downcast eyes the king felt guilty courtiers सब silent हो जाते है उनके आखे नीचे हो जाती है तो राजा को गल्टी में सोस आती है नहीं असा लगता है कि मैंने कुछ गलत किया I'm sorry I told my temper I lost my temper it is the season for his service and no one मुझे खेद है मैं भूल गया था मैं गुसे में था और यह season है इसलिए सब लोग बात तो करेंगी आजा कहता है अब देखिया आगे वाली पिक्चर में नोट इवन गौपाल कैनी स्टॉप एनिधिंग एनिवन फॉम टॉकिंग भवाट इलसफिस नोट इवन फॉर फाइव मिनिट्स यहां तक कि गौपाल भी किसी को इसके बारे में फिलसफिस के बारे में पांच मिनिट भी रोक नहीं सकता इसके बातचीत करने नहीं गौपाल कोन अब आंसर मिल गया गौपाल भी क्या है कर्टियर पर एक वाई एक ओनिष्ट है रवाइज है एक बुद्धिमान कर्टियर है इसका दरबारी है जो कि अपनी बुद्धिमता के लिए जाना जयता होगा तो वो कहते हैं कि गौपाल भी किसी इंसान को पांच मिंट से भी ज़ादा रोख नहीं सकता इसके बारेम बातचीत करने से ओ आई रीधिंग दिए तो गौपाल कहते हैं जीशित्यशित्य सबस्टा घ। हाहूं माश्यश्ट्ट तो ठीक है मैं देखता हूँ कि चलो तुम्हें एक मचली करीद के लेगा विलसफिस और इसे महल तक लेका हूँ और ऐसा हो कि एक भी इंसान इसके बारे में बात्चीत नहीं करें चलो मैं देखता हूँ माजश्टी और गोपाल कहता है ठीक है महाराज मैं इस तुनोती को स्विकार कर लेता हूँ क्योंकि इसने कहता न कि ऐसा नहीं है महाराज मैं रोक सकता हूँ तो उसने कहा ठीक है आगे देखी यह गोपाल है और उसकी वाइफ है दीक रहा है ना बड़ा अच्छा मजा कि ऐसा कुछ दिनों बाद में वाइज यह फेस हाफ शेव उसकी पतनी जब उसको देखती है कि तुमने यह हाफ सेविंग क्यों बना रखी निया आदी आदी क्यों बना रखी फेस मैं ड्रेसिंग कर रहा हूं ताकि मैं खरी सको एक फिश वाइज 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 तो वो कहते ही कि क्या पात है मुझे बताओ और तुम यह शेविंग भी है जो ऐसे अपने मूपे जो है राक्तियों मल रहे हो I told you I am dressing up to buy a hillsa fish मैंने तुम्हें बताया है कि मैं hillsa fish करीदने जा रहा हूं इसलिए मैं यह dressing कर रहा हूं Listen to me, उसकी पत्नी कहते है अरे मुझे सुनो, please you can't possibly go out in those disgraceful gas What are you up to? उसकी पत्नी कहते है मुझे सुनो, तुम इस ड्रेस में नहीं जा सकते हैं यह कैसे संभव होगे तुम इस ड्रेस में जाओगे नहीं खराब ड्रेस में और what are you up to? और तुम क्या करने जा रहे हूं? How many times must I tell you, woman, I am out to buy a hook, hilsa fish मैंने तुमें कितनी बार कहा है, woman, कि मैं क्या करीने जा रहा हूं, hilsa fish करीने जा रहा हूं तो तुम मुझे क्यों टोक्तियों को पाल कहते हैं तो उनकी पत्नी जब वो जाते रहते हैं तो उनकी पत्नी देखती है, उनको यहां दिख रहा है न, देख रही है It's happened to him, he's gone to bed मुझे लगता है कि वो पागल हो रहे है, नहीं पागल हो गए है, इसलिए वो कुछ ऐसा उटपाटन काम कर रहा है अब देखिए इस पिक्चर में बड़ा ही मजा के ऐसा पिक्चर स्पनी पिक्चर डिपिक्ट किया हुआ है यहां पे गोपाल बोट दा हिल साफिस एंड श्टार्टेड वोकिंग टूआड द प्लेस गोपाल लेल साफिस करीते हैं और पैलेस की तरफ चल लग जाते हैं मदर लुक एट डेट मैं इस नोट कॉमिकल तो एक छोटा सा बच्च अपने ममी को इस चारा करते हैं ममी देखो देखो कि यह इस आदमी को यह कितना मजा के है देखो यह सी किसी डेस पें रहा है हाफ सेविंग कर रखा है देखो तो ही मस्ट भी ए मैड मैन तो लोग बात करें रहे हैं यह तो पागल आदमी है और यह इसमें कोई रहे हैं दूसरा कहता है पता नहीं क्या बात है देखते हैं जब गोपाल कोट में पोष्टता है वाट डू यह बार रहते हैं लोग जो खड़े रहते हैं पहरेदार रहते हैं पहरेदार वो कैते हैं वाट डू यह क्या चाहते हूं I want to see the king मैं राजा से मिलना चाहता हूँ शीदा किया नहीं राजा से मिलना You can't see the king Get away with you तुम राजा से नहीं मिल सकते हैं यहां से चले जाओ Get away, भाग जाओ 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 गोपाल begin to dance and sing loudly गोपाल वहाँ डांस करने लग जाता है आगे देखिए अब राजा जब वो गाते हैं ऐसे बात सुनते हैं तो राजा के कानों में पढ़ती ही बात इंसाइड दा पैलेस राजा के महल के अंदर The man is crazy यह पागल हो गया आदमी Throw him out at once इसे बार फिक दो I want to see the king Let me in मैं राजा से मिलने चाता हूँ मुझे अंदर जाने दो तो राजा ऐसी बाते सुनता है तो राजा सोचते हैं फिर राजा क्या करता है Bring that man to me at once Yes, your majesty तो एक बार जो अंग्रक्षिकत होता है बार जो दर बुज़ते हैं गेट की पर उसको बुलाते है सामने लाई जाते है तो वो कहते है देखो ये ये गोपाल अब देखे इस पिक्चर में क्या है The man has lost his mind लोग बात करते हैं कि गोपाल अपना दिमाग हो चुका है ने गोपाल पागल हो गया तो दूसरा कहता है I think it's one of his crazy jokes ये सबसे भद्दा मजाक हो सकता है ये बिलकुल पागल सा मजाक है ये क्या है पागल सा ड्रेस बना रख ऐसा तो राजा कहता है All right Gopal Out with it Why are you dressed up in this ridiculous fashion ठीक है गोपाल पर ये बताओ कि तुमने ये मजाक के ड्रेस इस तरह की funny dress पनी फेशन के ड्रेस के पेन रखी है Your majesty you seem to have forgotten something मुझे लगता है कि रागोपल कहते है कि मुझे लगता है कि आप कुछ बूल रहे है माईजेश्टी मेरे राजा forgotten something राजा सुसते है क्या भूल गया मैं भाई तो गोपल कहते है इस फ्रेंजली एनफ no one seem to be interested in hill service today मुझे अश्चर है कि कोई भी hill service के बारे में कोई interest ही नहीं जता रहा कि मेरे आत में hill service है कोई इसके बारे पोची नहीं रहा from the market to the palace and in the court notice all has spoken a word about hill service मुझे अश्चर है कि market से लेकर मैं महल आगया महल से लेकर अंदर आ गया किसी भी एक इनसान ने hill service के बारे में एक वर्ट तक नहीं पूछा इत्ते में ही राजा क्या करते है राजा को पता चल जाता only then did the king remember the challenge he had thrown to Gopal तब ही राजा को याद आता है कि Gopal को नो ने एक challenge गया था कि तुम एक hill service well Gopal congratulations you have achieved the impossible one again well well Gopal तुमें बदाई हो और तुमने फिर से एक impossible काम कर दिया जो कि कोई नी कर सकता था मैं बोल रहता पांच ने टोर तुम तो महल से यानी मार्केट से लेकर महल आगए उमहल के अंदर भी आगए किसी ने किसी के बारे में ने पूचा है सब इसके बारे में तो पूचा है क्यों तुमारे बारे में पूच रहते तो तुम वास्ता में कोई इस पर्सन हो I appreciate you तो आप समझ गया होंगे कैसा क्या क्यों ये अपना lesson है बहुत इंटेस्टेड क्यों बारे में पूचा है